आपके साथ औरत अगर कुछ ठान ले तो वो उस चीज को करके रहती है ये लाइन बस बोलने के लिए नहीं है असल जिल्दगी में भी ऐसा ही कुछ बिहार में देखने को मिल रहा है जहां बिहार की एक बेटी अपने बच्चों के लिए अच्छी परवरिश करने के खातिर ए जिन दिनों एक लेडी इरिक्षा चालक जिनकी उम्र 30 साल है उनका नाम पिंकी देवी बताया जा रहा है जो कि भागल पुर्जी लेके बात थाना शेत्र के नया गाउं पंचाय स्थित उतर टोला उच गाउं निवासी अमर जी शर्मा की धरम पतनी है जिनोंने एक नई मि महिला द्वारा देखी गई है जो अपने बच्चों के अच्छी परवरिश के लिए एक मिसाल कायम कर रही है महिलाओं के लिए प्रेड़ना बन चुकी पिंकी रोजाना सुबा अपने घर से एरिक्षा लेकर निकलती है जब वे अपने घर से निकलती है तो सब की नजर उस भाई बहन थे जिनमें वे सबसे बड़ी है जब वे चोटी थी वे पढ़ली कर कुछ बनना चाहती थी लेकिन उनके पिता की आर्तिक स्तिती ठीक नहीं थी जिस वज़े से वे सिर्फ आठवी तक ही पढ़ाई कर सकी इसके बाद साल 2010 में उनकी शादी उच गाओं में सुब तीन सार की एक बेटी और एक बेटा जिनका नाम सत्यम है उन सब बच्चों को पढ़ाना और घर की आर्थिक स्तिती मजबूत करने का संकल पिंकी ने लिया है पिंकी बताती है कि उन्होंने ए रिक्षा खरीदने के लिए सबजिया बेची जिसके बाद वो ए रिक्षा चला दॉन पूरे कर सके पैसे की दिकत होने के चलते वे अपने सपने पूरे नहीं कर पाई लेकिन अब वए बैठ बच्चों के सपने पूरे करवा सके वी यह भी कहती है कि बच्चों को बैतर सिक्षा दिला कर काबिल बनाएंगी और उन्हें इंजीनियर, दॉक्तर या फिर अ फिलाल इस खबर में इतना ही दन्यवात